हेलो एंब्री वर्डी सेकेंड पर्ट पढ़ाएंगे आज केमिष्टी फोर्मूला का फर्ष्पर्ट मैंने अगली वीटियो में बता है था आपको सेकंड पार्ट केमिष्टी फोर्मूला का इनको सीख आप लो भी सबसे पहले फोर्मूला है एक व selli सबसे इसे एथलीन का यूज कहा किया जाता है फ़लों को पकाने के लिए फ़लों को पकाने के लिए इसका फॉर्मूला होता है दूसरा फॉर्मूला है एसेटलीन का फॉर्मूला होता है C2H2 तीसरा है मेथन मेथन का फॉर्मूला होता है CH4 चोथा है एसीटामाइड चोथा फार्मूला यहामारा एसीटामाइड का एसीटामाइड का फार्मूला होता है CS3CO-NH2 एसीटामाइड का फार्मूला होता है और पांचमा होता है एथिलेमी इसका फॉर्मूला होता है C2H5NH2, एथिल एलकॉल, इसे मुष्ट की सराप का जाता है, इसका फॉर्मूला होता है C2H5OH, एसिटिक एसिट, एसिटिक एसिट, इसका फॉर्मूला होता है C3COOH, C3COOH, और एसिटल याइड, एसिटल याइड का फॉर्मूला होता है C3COOH, C3COO, और एसिटल याइड का फॉर्मूला होता है C3COOH, और एसिटल याइड का फॉर्मूला होता है L2COONH2, ये यूडिया का फॉर्मिला होता है और फॉर्मिक एसिट इसका फॉर्मिला होता है फॉर्मिल लियाइड फॉर्मिल लियाइड इसका फॉर्मिला होता है यहां से देखे सभी फॉर्मिले आप लो वोर्या वोर्या और लाफिंग एस या हसाने वाली एस इसका फॉर्मिला होता है एन टू उ सल्फॉर्यक एसिट इसे अमलों का राजा कहा जाता है इसे अमलों का राजा कहा जाता है दखिंग ओ एसिट फॉर्मिला होता है इसका ह्टू एसो फॉर्मिला होता है देखिए उपर से, एतलीन का फॉर्मूला होता है C2H4, एसिटलीन का C2H2, मेथेन का CH4, एसिटामाइट का CS3, CUNH2, एतलेमीन का होता है C2H5NH2, और एलकॉल का होता है C2H5OH, और मेथिल एलकॉल का होता है मेथिल एलकॉल, बुठा एतलीन का ये हैं मेथिल एलकॉल, मेथिल में मैवीजा गुरुप जुड़ा होता है, CS3 OH, देखिए उपर से, यहां थे, एस्टिक ऐसिट का फोर्मूला होता है, CS3COOH, एसिटल लियाड का होता है, CS3CHO, अमोनिया का NS3, यूर्या का NH2 CO&H2, एसिट का SCOOH और फॉर्मल डियाइड का होता है SCHO हसाने वाली या ना इसका फॉर्मूला होता है N2O सल्फियूरिक एसिड H2SO4 और मेथिल एलकोज CS3OH यह मैंने कल पढ़ाई थी फॉर्मूले आप लोग इनको अच्छे से तयार कीजिए तभी आप लोगों की जो केमिस्टी का जो बेस है वो अच्छा होगा Thank you for watching वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you